नमस्कार दोस्तों, aaosikhen चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं सिंगल कलर का एक बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन लाई हूँ, जिसे आप जेंट्स sweater में डालिए, चाहे ladies sweater में डालिए, चाहे बच्चों के sweater में डालिए, ये बहुत ही खूबसूरत लगेगा। ये छोटी छोटी बूटी का ये बारीक सा डिज़ाइन देखने में बहुत ही सुंदर लगता है और किसी भी प्रोजेक्ट में ये बहुत अच्छा लगेगा। gents sweater बनाइए, ये बहुत ही अच्छा लगेगा। तो इसे बनाने के लिए हमें इवन नंबर में कोई भी फंदे चाहिए, यानी जो दो से कटता हो, जैसे छत्तीस, चालीस, बयालीस, बावन, ऐसे दो से कटने वाले कोई भी फंदे हम ले सकते हैं। तो मैंने सीधी तरफ से इसे बुन लिया है, बॉर्डर सीधी तरफ से मैंने बॉर्डर बुन लिया है और अब हम रॉन्ग साइड में हैं। तो रॉन्ग साइड में हम सभी फंदे उल्टे बना लेंगे और यदि हमें फंदे बढ़ाने हो तो हम इस तरफ से, उल्टी तरफ से फंदे बढ़ा सकते हैं। तो मैंने तो मैंने रॉन्ग साइड से सभी फंदे उल्टे बुन लिए। अब हम सीधी तरफ हैं और ये डिज़ाइन का पहला लाइन है, तो पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे। उसके बाद नेक्स्ट फंदा इसे भी हम स्लिप कर लेंगे। इसे हमें ऐसे नीट वाइज स्लिप करना है। फिर ने-, नेक्स्ट फंदे में हम एक बार सीधा बुनेंगे, फिर इसी फंदे में हम वापस एक बार बैक लूप से सीधा बुनेंगे। तो हमने देखिए दो फंदे बना लिए। अब जो फंदा हमने स्लिप किया था उसे उठाएंगे और इन दोनों फंदों को इसके अंदर से निकाल लेंगे। नेक्स्ट फंदा हम स्लिप करेंगे, अगले फंदे को हम सीधा बुनेंगे, फिर इसी फंदे को ऐसे घुमाकर वापस बैक लूप से एक और सीधा फंदा बना लेंगे। अब जो फंदा हमने स्लिप किया है उसे उठाएंगे और दोनों फंदों को जो हमने अभी बुना है दूसरे फंदे में एक से दो किया है, उन दोनों फंदों को इसके अंदर से ऐसे निकाल लेंगे। अब ये छोड़ देंगे। नेक्स्ट फंदा ऐसे नीट वाइज स्लिप करेंगे, अगले फंदे को सीधा बुनेंगे। फिर अभी हमें इस फंदे को गिराना नहीं है, वापस इसी फंदे में ऐसे घुमा के हम पीछे से सिलाई लाएंगे और बैक लूप से एक सीधा फंदा बना लेंगे। तो हमने एक फंदे से देखिए दो फंदे बना लिए। अब जो फंदा हमने गिरा स्लिप किया है इसे उठाएंगे और इन दोनों फंदों को इसके अंदर से ऐसे निकाल लेंगे। फिर से देखिए, अगले फंदे को हम ऐसे नीट वाइज स्लिप करेंगे, नेक्स्ट फंदे को सीधा बुनेंगे। अभी हमें इस फंदे को गिराना नहीं है, बल्कि दाहिनी सिलाई को ऐसे घुमा के ऐसे पीछे की तरफ से ले जाएंगे इसी फंदे में और एक सीधा फंदा बना लेंगे। अब जो फंदा हमने स्लिप किया था उसे उठाएंगे और इन दोनों इस धागे को ऐसे अगर पकड़ लेंगे तो हमें इसमें से ऐसे निकालना आसान हो जाएगा। तो दोनों फंदों को हमने स्लिप किए हुए फंदे में से दोनों फंदों को निकाल लिया। अगला फंदा फिर ऐसे नीट वाइज स्लिप करेंगे, नेक्स्ट फंदे को सीधा बुनेंगे। अभी हमें इस फंदे को गिराना नहीं है, बल्कि दाहिनी सिलाई को ऐसे पीछे से घुमा के ले आइए और इस फंदे में हमें देखिए पीछे की तरफ से एक सीधा फंदा बना लेना है। अब स्लिप किए हुए फंदे को उठाएंगे और इसको ऐसे पकड़ लेंगे उनको, ताकि इस फंदे के अंदर से दोनों फंदों को निकालने में आसानी हो जाए। नेक्स्ट फंदे को स्लिप करेंगे, अगले फंदे को सीधा बुनेंगे, फिर इसी फंदे में बैक लूप से एक और सीधा फंदा, फिर स्लिप किए हुए फंदे को उठाएंगे और इन दोनों फंदों को इसके अंदर से ऐसे निकाल लेंगे।
और चूँकि इवन नंबर में फंदे हैं तो लास्ट फंदा हमारा सीधा आएगा, इसे हम सीधा बुन लेंगे। पहला फंदा भी हमने सीधा बुना था और लास्ट फंदा भी हम सीधा बुन लेंगे। और रॉन्ग साइड से हम सभी फंदों को उल्टा बुनते जाएंगे। उल्टी तरफ से हम सभी फंदे उल्टा बुन लेंगे। और हर उल्टी सिलाई हमें सभी फंदे उल्टे ही बुनने हैं। तो हमने दूसरी लाइन में सभी फंदे उल्टे बुन लिए। अब ये डिज़ाइन का तीसरा लाइन है और इसमें हम थोड़ा सा चेंज करेंगे। अब पहला फंदा हम या तो सीधा बुनेंगे या स्लिप करेंगे, नेक्स्ट फंदे को सीधा बुन लेंगे। तो हमने दो फंदा बुन लिया। अब तीसरे फंदे को स्लिप करेंगे। दो फंदा हमने बुन लिया। अब तीसरे फंदे को ऐसे नीट वाइज स्लिप करेंगे, नेक्स्ट फंदे को सीधा बुनेंगे और फिर इसी फंदे को वापस बैक लूप से एक और सीधा। अब स्लिप किया हुआ फंदा उठाएंगे और बुने हुए दोनों फंदों को इसके अंदर से ऐसे निकाल लेंगे। अब देखिए ये हम दो दो फंदों का हमारा ये डिज़ाइन है। देखिए दो दो फंदे ऐसे हमारे दो दो फंदे आए हुए हैं, लेकिन इस तीसरे लाइन में हम जब डिज़ाइन बनाएंगे तो एक फंदा एक डिज़ाइन से और दूसरे फंदा यानी कि दो डिज़ाइन के बीच में अब डिज़ाइन बनेगा। ये हमारा एक डिज़ाइन यहाँ पे है, एक डिज़ाइन यहाँ पे है, लेकिन तीसरी लाइन में ये इन दोनों फंदों पे डिज़ाइन बनेगा। तो देखिए एक फंदा हमारा इस डिज़ाइन में आ गया है। अब ये दूसरा फंदा है, तो अब की इस लाइन में इस फंदे को हम ऐसे नीट वाइज स्लिप करेंगे। अब देखिए ये देखिए एक डिज़ाइन ये है, तो इसमें से अब हम ये फंदा अब इस डिज़ाइन में आ जा रहा है।
अब ये डिज़ाइन देखिए दो डिज़ाइन के बीच में बन रहा है, तो इसे हम सीधा बुनेंगे और फिर इसी फंदे को बैक लूप से एक बार और सीधा। तो हमने देखिए दूसरे फंदे में दो फंदे बना लिए। अब स्लिप किया हुआ फंदा उठाएंगे और इन दोनों फंदों को स्लिप किए हुए फंदे के अंदर से निकाल लेंगे। अब ये हमारा देखिए दूसरा फंदा है, तो इसे वापस हम ऐसे नीट वाइज स्लिप करेंगे। ये देखिए ये डिज़ाइन का पहला फंदा है और इस डिज़ाइन का ये दूसरा फंदा हो जाएगा। तो इसे हम ऐसे सीधा बुनेंगे और फिर वापस ऐसे ही घुमाकर बैक लूप से इसी फंदे में एक और सीधा फंदा बना लेंगे। अब स्लिप किए हुए फंदे को उठाएंगे और इन दोनों फंदों को इस फंदे के अंदर से ऐसे निकाल लेंगे। तो हमारा डिज़ाइन एक फंदा आगे बढ़ गया। दो दो फंदे का ही ये डिज़ाइन है और एक ही लाइन का डिज़ाइन है। दो फंदे का और एक लाइन का ये डिज़ाइन है, बारीक और सुंदर। अब देखिए लास्ट में दो फंदे बचे हैं, तो अब हमारा ये डिज़ाइन इसमें सेट हो जाएगा, तो हम इसे बना लेंगे। और रॉन्ग साइड से सभी फंदे उल्टे बना लेंगे। तो देखिए हमारा डिज़ाइन बन गया है। मैं थोड़ा सा और बना के आपको दिखा रही हूँ ताकि डिज़ाइन स्पष्ट हो सके। तो देखिए फ्रेंड्स, डिज़ाइन बनके तैयार है। सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा। दो फंदों का और एक लाइन का खूबसूरत सा डिज़ाइन। आशा है आपको अच्छा लगा होगा। तो यदि आपको अच्छा लगा हो यदि आपको अच्छा लगा है तो कृपया इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, डिज़ाइन को अपने दोस्तों में, अपने रिश्तेदारों में शेयर करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।